नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रभाष। दोस्तों, वर्ष 2016 से पहले हमारे देश में जितनी भी नई ट्रेनें चलती थी सबकी घोषणा लगभग रेल बजट में होती थी और रेल बजट हमारे देश के संसद में आता था। एक प्रकार से संसद से ही ट्रेनों की अनाउंसमेंट होती थी। लेकिन दोस्तों, वर्ष 2016 के बाद से शायद ही किसी ट्रेन की अनाउंसमेंट हमारे देश की संसद में हुई हो। लेकिन दोस्तों, अब यहाँ पे रेलवे ने अनाउंसमेंट की है दरभंगा से अजमेर के लिए हमेशा के लिए चलने वाली एक्सप्रेस ट्रेन की। हालांकि इस ट्रेन की जो अनाउंसमेंट है वो वर्ष 2014 के रेल बजट में हो चुकी थी, लेकिन रेलवे ने तकरीबन आठ साल के बाद इस ट्रेन को चलाया था। पिछले साल जुलाई में और दिसंबर में आके बंद कर दिया। लेकिन दोस्तों, अब ये ट्रेन एक बार फिर से चलेगी और इस ट्रेन की जो अनाउंसमेंट है वो हमारे देश की संसद में हमारे देश के रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव जी ने की है। दोस्तों, क्या हुई है यहाँ पे अनाउंसमेंट, क्यों हुई है यहाँ पे अनाउंसमेंट, आज के समय इस बारे में बात करेंगे। लेकिन दोस्तों, उससे पहले मैं चाहूंगा कि यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और आप अपनी राय भी कमेंट करके जरूर बताएं कि क्या यहाँ पे ये अनाउंसमेंट पूरी तरीके से सही है, कुछ चेंजेस की आवश्यकता है। दोस्तों, यदि हम यहाँ पे संसद में हुए एक्शन की बात करें तो कल यानी कि 29 मार्च को दरभंगा के सांसद गोपाल जी ठाकुर जी ने रेल मंत्री जी से कुल मिला के पांच सवाल किए थे। सबसे पहले तो ये घोषणा की गई थी कि जो ट्रेन जिसकी अनाउंसमेंट वर्ष 2014 के रेल बजट में की गई थी, यानी कि दरभंगा से अजमेर एक्सप्रेस ट्रेन, ये अभी तक क्यों नहीं चलाई गई है, यदि ये ट्रेन चलाई गई तो इसे क्यों बंद कर दिया गया, और कुल मिला के इसी पे आधारित क्वेश्चन थे। दोस्तों, इसका जो जवाब है वो हमारे देश के रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव जी ने कहा। उन्होंने यहाँ पे बताया कि हाँ, इस ट्रेन की घोषणा रेल बजट में हुई थी, लेकिन हमारी रेलवे ने इस ट्रेन को जुलाई 2022 में चलाया और कोहरे के कारण यानी कि ठंड के कारण दिसंबर में आके इसे बंद कर दिया गया, जो कि पूरी तरीके से गलत है। इस ट्रेन को हमेशा के लिए बंद किया गया था, दिसंबर लास्ट में आके इस ट्रेन को बंद किया गया था। यदि कोहरे के कारण बंद किया जाता तब ये ट्रेन दिसंबर के पहले सप्ताह से ही बंद होती, लेकिन जो भी है उसके बाद उन्होंने यहाँ पे कहा है कि 5 अप्रैल से ट्रेन संख्या zero double five three seven three eight Darbhanga Ajmer express एक बार फिर से चालू होने जा रही है और अब ये ट्रेन हमेशा के लिए चलेगी। दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो इतना ही, मिलेंगे वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।